Bigboss OTT season 3 हो चुके हैं 2 नॉमिनेशन। जैसे कि हमने आपको कल रात की एक वीडियो में बताया था कि उम्मीद है कि 2-3 में से 2 जाएंगे, और ये भी बताया था कि अगर ये चीज़ें पॉसिबिलिटी हुई तो ये जाएगा और ये चीज़ें पॉसिबिलिटी हुई तो ये जाएगा। काफ़ी बड़ा गेम यहाँ पे bigboss ने खेला है। 3 लोग घर से नॉमिनेट होने के लिए नॉमिनेशन में थे। सबसे पहले तो था कटारिया, दूसरे थे विशाल और तीसरे थे shivani. अब shivani को घर वालों की वोटिंग के आधार पर बाहर जाना था, अगर घर वाले की वोटिंग मानी जाती, और विशाल को बाहर वालों की वोटिंग के हिसाब से बाहर जाना था। अब bigboss ने खेल दिया है डबल गेम, क्योंकि सिर्फ एक हफ्ते का रह गया, कैंडिडेट बहुत सारे बचे हुए हैं, तो छटनी तो करनी ही थी, अपने फेवरेट्स को अंदर रखना था और जिनको ये निकालना चाहते थे उनको निकालना था। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर से इनको इतनी ज़्यादा दुश्मनी हो गई कि इतने सारे को लेके आए और 2-3 को छोड़ा जो उन चाहते थे छोड़ना। लव कटारिया की फैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है बाहर, काफ़ी उनको सपोर्ट मिल रहा है, तो उनको छोड़ दिया। लेकिन यहाँ क्या हुआ, बीती रात जब एपिसोड ख़त्म होने वाला था, अचानक से shivani को नॉमिनेट कर दिया गया, क्योंकि घर वालों की वोटिंग के आधार पर shivani को 4 वोट पड़ी थी बाहर जाने के लिए। shivani बाहर गई तो घर वालों को थोड़ा शांति मिली कि चलो एक चली गई। जो नॉमिनेट थे वो भी शांति से बैठ गए कि भाई गई, अब तुम बच गए। लेकिन फिर से एक बम फोड़ दिया गया कि भाई एक तो चला गया, अब दोनों में से जिसको हाईएस्ट वोटिंग मिली है वो बचेगा, दूसरा जाएगा। और दूसरा कौन गया वहां पर? विशाल। जी हाँ, देर रात विशाल को भी बाहर कर दिया गया। पहले shivani गई, फिर विशाल गए। विशाल के तो रोने का भी कोई फायदा नहीं हो, बाहर जाकर shivani से दोबारा से मिल लेंगे। तो क्या ये bigboss ने इतना बड़ा गेम खेला, किस लिए खेला, क्या इसकी जरूरत थी? क्या bigboss हमेशा ही लोगों का ऐसा पागल बनाते रहेंगे? क्योंकि shivani को वोट काफी ज्यादा पड़ रही थी और वो घर में कर भी रही थी, विशाल भी कर रहा था। लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं अभी भी जो कुछ कर ही नहीं रहे हैं, बोर है बिल्कुल, देखना लोग उनको पसंद ही नहीं करते। एक नेजी बोला ना भाई क्या है भाई मतलब ये लोग हाइजीन की बात करते हैं। मैंने नेजी की एक क्लिप देखी, जब 1 आवर वाला जो था उसमें एक क्लिप देखी लास्ट में, इसको रात को ना सोने से पहले मीठा खाने की आदत है, तो किसी का प्रोटीन खा रहा था, चम्मच में लेके खाया, उस चम्मच में ऐसी पानी निकाल के रख दिया, मतलब साबुन वगैरह कुछ नहीं लगाई। ये है वहाँ के लोगों की हालत। ये बोलते हैं कि हाइजीन हाइजीन, एक दूसरे पर सब उंगलियां उठाता है, पर एक्चुअली में कोई उन चीज़ों को फॉलो नहीं करता। साई केतन भी फिलहाल कुछ नहीं कर रहे हैं। 1-2 दिन उनको जरा जोश सा आया था, लेकिन फिर भी अब भी वो कृतिका तो अरमान के पीछे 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 चल रही है। बाकी जो कुछ कर रहे थे उनको निकाल दिया। खैर bigboss की अपनी मर्जी, लेकिन अभी अभी जो है टॉप 5 में कौन जाने वाला है जिसकी ज्यादा उम्मीद है? अगर bigboss ने कोई गेम नहीं खेला, सभी को नॉमिनेट कर दो, मैं तो कहती हूँ सभी को कर दो, फिर वोटिंग छोड़ दो। सभी को नॉमिनेट करके फिर वोटिंग छोड़ दो, करते रहो, हफ्ते में 2-3 बार कर दो। कृतिका बाहर जाएगी, साई केतन बाहर जाएगा, टॉप 5 में कौन आएगा? सना मकबूल, कटारिया, Armaan malik, रणवीर, इनका तो पक्का है, नेजी भी आएगा। तो ये 5 आएंगे अगर वोटिंग के आधार पर आए तो। बाकी कृतिका जाएगी, साई केतन भी जाएगा। और bigboss की अपनी आई तब भी इनमें से किसी को बचा सकते हैं, लेकिन उम्मीद नहीं है इनमें से किसी को बचाएंगे। तो ये है टॉप 5 जो कि bigboss चाहता है हों और यही होंगे। bigboss का तरंगी खेल है भाई। अब देखते हैं इसमें से किसी को आगे लेके जाएंगे या नहीं लेके जाएंगे, वो bigboss की मर्जी है। यानी कि bigboss जो दूसरा है उसमें लेके जाएंगे नहीं जाएंगे। उसके लिए भी एक नाम फाइनल हो गया, आपको बता दूं मैं, शोएब इब्राहिम जो है दीपिका कक्कड़ के हस्बैंड, उनका नाम फाइनल हो गया। फिलहाल उनका नाम बाकी लोगों से बात हो रही है, तो हो सकता है कि इन्फ्लुएंसर भी लिए जाए और विवेक खुशी शायद उसके अंदर आए, जो कि अभी उम्मीद लगाई जा रही है, अभी बातें चल रही है। इसके अलावा बात करते हैं elvish Yadav की। elvish Yadav फिर से एक विवाद में घिर गए थे अभी कुछ दिन पहले। वो मंदिर में गए थे, मंदिर के परिसर में उन्होंने एक फोटो खिंचवाया। फोटो जब उनका खिंचवाया वो वायरल होने लगा, तो भाई एक जो वकील है उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई। उन्होंने elvish Yadav के लिए कुछ बयान दिया जो कि अजीब थे कि अपराधी है, ये है, वो है, क्रिमिनल है, क्रिमिनल को मंदिर में जाने दिया, फोटो खिंचवाने दिया, परिसर में कैसे आज्ञा मिल गई। elvish Yadav ने आज इसके ऊपर सफाई दी है। इतना ही नहीं, जो मंदिर परिसर वाले थे वो भी इस पे पहले सफाई दे चुके हैं कि भाई यहाँ पर इस तरीके की चीजें होती है, और जिस बंदे ने ये सब चीजें की थी वो खुद एक वकील है, सिर्फ पब्लिसिटी पाने के लिए, लोगों की नजरों में आने के लिए हरकतें करते हैं और फिर गाली पड़ती है तो कहते हैं कि एल्विश के तो जो फैन फॉलोइंग है वो बेकार है। भाई हरकतें भी तो देख लो क्या कर रहे हो तुम, जबरदस्ती उसके पीछे पड़ गए। तुम्हें पसंद है ठीक है, नहीं पसंद है ठीक है। पहले तो ये क्राइम होता है कि अगर किसी का जो क्राइम है वो प्रूफ नहीं हुआ, आप उसको क्रिमिनल बोल रहे हो, ये क्राइम होता है। दूसरा, किसी क्रिमिनल को आप मंदिर जाने से नहीं रोक सकते। हमारी जेलों में भी मंदिर मस्जिद सब बने हुए होते हैं, वहां पे भी लोग पूजा पाठ करते हैं, आप नहीं रोक सकते। ये आपकी अथॉरिटी नहीं है। कुछ मंदिरों में ये चीजें बंद है, फोटो वगैरह बंद है, क्योंकि लोग क्या करते थे जाके वहां रील बनाते थे, जिसकी वजह से बहुत दिक्कत होती थी, तो ये बंद कर दिए गए। वहां पर उसी तरीके से वहां पर भी बंद कर दिए गए। लेकिन वहां पर एक चीज देखी गई है कि सेलिब्रिटी जो भी आते हैं उनकी फोटो खुद मंदिर वाले खिंचवाते हैं और उनको रखते हैं, संगठन वाले खिंचवाते हैं। ऐसे ही elvish Yadav के साथ में हुआ।
उनके खुद के, यानी कि ना तो elvish Yadav ने वो फोटो ली है, ना ही उन फोटो को लेने में कुछ वो था, और वो फोटो मंदिर के परिसर में बाहर की साइड ली गई है जहाँ पे ऑलरेडी बहुत सेलिब्रिटीज की फोटोज है। तो जब उन पर उंगली नहीं उठाई तो elvish Yadav पर कैसे उंगली उठा सकते हो आप? और वो भी जब मंदिर परिसर वाले, मंदिर वाले खुद ये चीज कर रहे हैं, क्योंकि वो भी इन चीजों से प्रमोट करते हैं अपने मंदिर को कि भाई देखो यहाँ पर हमारे यहाँ पे बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज भी आती है, हमारा इतना नाम है, ये चीजें हैं जिससे कि लोगों को एक चीज मिले, एक कि हम भी यहाँ जाएंगे। ये तरीका होता है लोगों के सामने अवेयर करने का लोगों को। लेकिन फिर भी पकड़ के एकदम elvish Yadav ने ये कर दिया वो कर दिया। बहुत ट्रोलिंग हो रही थी 2-3 दिन से, अब हो गई बोलती बंद। लेकिन लोगों का काम क्या है कि वो इंसान आज के टाइम में ये कह रहा है कि भाई मेरी एज इतनी नहीं है, मैं सिर्फ 25 साल का हूँ, मुझे क्यों हर चीज में खींचा जा रहा है? तो उसके कई रीजन है। पहला तो भाई आप हिंदू हो, आप हिंदू हो और आप अपने हिंदुत्व को तेजी से रखते हो, ये हर किसी को गवारा नहीं होता। हिंदू होना ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पर अब भी ऐसी चीजें हैं कि लोग अपने अपने जो मन में है उसको खुल के नहीं बोल सकते, क्योंकि उनको डर रहता है कि कहीं वो ट्रोल ना हो जाए। पहला तो ये रीजन है। दूसरा, लोगों को लगता है कि आप दूसरे धर्म से नफरत करते हो, जो कि कभी ऐसा दिखाया नहीं है, लेकिन लोगों का ऐसा खुद में खुद हो गया, क्योंकि आपको अपने धर्म पे प्राउड है तो लोगों को लगता है कि दूसरे धर्म से नफरत करते हो, इस वजह से दूसरे धर्म वाले भी आपको नफरत करना शुरू कर देंगे और कुछ अपने धर्म वाले भी करते हैं। तीसरी चीज यह है कि आप फेमस हो गए हो, ये चीजें करके भी आप बच जाते हैं। तीसरी चीज यह है कि आप फेमस हो गए हो, आप फेमस हो गए हो, लोगों को पता है कि या तो इसका साथ देंगे तो हम इतना ज्यादा आगे नहीं जा सकते, लेकिन हम इसके लिए कुछ गलत करेंगे तो हम बहुत आगे जा सकते हैं, क्योंकि हमें बहुत लोग सपोर्ट करेंगे। तो ये चीजें हैं, जिनका नाम किसी तरीके से नहीं बनता वो दूसरों का नाम खींच के बनाने की कोशिश करता है, ये इनके साथ में हो रहा है। लेकिन उस नाम के साथ में उनके माँ बाप का कितना नाम आता है, वो इस इंसान कितना टेंशन में है, ये कोई नहीं समझता। मुझे ऐसे लगता है कि elvish Yadav जिस कामयाबी में आज है ना, जो हालत उनकी लोगों ने की हुई है, इतनी ट्रोलिंग ये चीजें चल रही है, सपोर्ट भी बहुत मिलता है, लेकिन हर बार कानूनी पेच में फंसाना, हर चीज में फंसाना, मुझे ऐसा लगता है कुछ दिन बाद ही अपना ये चीजें ही छोड़ देंगे यूट्यूब वगैरह, कि भैया छोड़ो मैं पॉलिटिशियन बनूंगा अब, ऐसा लग रहा है सच में। तो चलिए हम करते हैं वीडियो का एंड, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.